पर दिन हजारों लोग अक्टर बनने की चाहत में मुंबई आते हैं लेकिन एक दो ही होते हैं जिनने फिल्मों में काम करने का मौका मिल पाता है बाकी यूँ ही दरदर की ठोकरे खाते फिरते हैं वो लोग जिनको कुछ फिल्मों में काम करने को मिल जाता है इसके बावजूत अबिनेत्रियों को किसे फिल्म में काम पाने के लिए अपनी इसी खुबसूरती का बड़ा खामियाजा भुगतना पड़ता है और डिरेक्टर्स के साथ हम बिस्तर भी होना पड़ता है जियां दोस्तों और आज हम आपको बताने वाले हैं ऐसी ही कुछ अबिनेत्रियों के बारे में जिनने बड़े समझोते करने के बाद फिल्मों में काम करने का मौका मिला वो भी प्रोड्यूसर के साथ हम बस्तर होने के बाद तो दोस्तों आखर कौन सी हैं वो अब इने त्रियां जानने के लिए वीडियो को लाइक जरूर कर दें प्रियंका चोपडा दोस्तों आज प्रियंका चोपडा जैस मुकाम पर हैं उस मुकाम पर पहुचने के लिए लोगों की पूरी जिंदिगी बीच जाती है लेकिन फिर भी वो ये कामियाबी हासिल नहीं कर पाती और न सफल हो पाती है लेकिन प्रियंका चूपरा ने इस नामुम्किन को मुमकिन में बदला है लेकिन आक्टिंग करियर के इस मकाम तक पहुचने के लिए प्रियांका चूपड़ा को भी कई तरह की चुनोतियों का सामना करना पड़ा है ऐसा माना जाता है कि इन्हें भी एक फिल्म डिरेक्टर और प्रेडूसर के साथ रात गुजारनी पड़ी थी हलनके आज ये बॉलिवुड ही नहीं हॉलिवुड में भी एक जाना माना नाम है और साफ तोर पे इनकी काम्याबी के पीछे उनकी मेहनत और लगन का हाथ है कलकी कोचलिन साल 2009 में आई फिल्म देव डी से बॉलिवुड इंडस्टरी में अपना टैलेंट दिखाने वाली आक्टरिस कलकी आज भले ही बॉलिवुड इंडस्टरी में जाना माना नाम बन चुकी है लेकिन एक दोर ऐसा भी था जब इनने रोल पाने के लिए फिल्म प्रोड्यूसर के साथ हम बिस्तर होने का मन बना लिया था उनका माना था कि पॉप्पिलारिटी हांसल करने के बाद ये इस तरह का काम छोड़ देंगी और अपने आक्टिंग करियर पर फोकस करेंगी और असल जिंदिगे में भी इन्होंने ऐसा ही किया तिसका चोपड़ा आक्ट्रिस तिसका चोपड़ा बॉलिवूड इंडस्ट्री की बेहतरीन और खुबसूरत अबनेत्रियों में से एक मानी जाती है इन्होंने तारे जमी पर और गुड न्यूस जैसी फिल्मों में काम किया है लेकिन तिसका चोपड़ा ने भी इंटर्व्यू में ये खुलासा किया है कि इन्हें भी बॉलिवूड में नाम बनाने के लिए एक बार नहीं बलकि कई बार शारिरिक शोषन का शकार होना पड़ा बॉलिवूड इंडुस्ट्री की खुबसरत अदाकारा पायल रस्तोगी उन अक्ट्रिसेज में से एक है जिनके कातेलाना आदाओं पर लाखो लोग दिवाने हैं इन्होंने बॉलिवूड इंडुस्ट्री की ढोल जैसे फिल्मों में अपनी अदाकारी दिखाई है लेकिन एक वक्त ऐसा था जब इन्हें बॉलिवूड इंडुस्ट्री में पैर जमाने के लिए फिल्म डिरेक्टर के साथ सोना बड़ा था इस बात का खुलासा करते हुए इन्होंने एक इंटर्विव में बताया कि उन्हें एक डिरेक्टर ने फिल्म देने के लिए अपने साथ एक रात गुजारने का ओफर दिया था बॉलिवुड इंडुस्ट्री की जानीमानी आक्टर पृती जैन भी उन अभिनेत्रियों में शामिल हैं जिन्हें रोल पैने के लिए फिल्म डिरेक्टर के साथ रात गुजारनी पड़ी थी दरसल फिल्म डिरेक्टर मदूर भंडारकर ने प्रीती जैन को रोल देने का वादा किया था लेकिन मदूर भंडारकर ने प्रीती जैन को कोई रोल नहीं दिया और प्रीती जैन के हिसाब से लगभग 22 साल तक उनका शारेरिक शोशन किया जिसके बाद प्रीती जैन ने F.I.R. भी दर्च कराई थी तो क्यों दोस्तों आपको क्या लगता है फिल्मों में रूल पाने के लिए प्रोड्यूसर के साथ हम बिस्तर होना सही है या गलत हमें कॉमेंन सेक्षन में अपनी राय जरूर बताएं और दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो जल्द से जल्द हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि हमारी और भी इस तरह की interesting videos आपको देखने को मिलें सबसे पहले थन्यवाद